हे एवरीवन, इस वीडियो के अंदर मैं आपको सभी चैप्टर्स को रिवाइज कराऊंगा शॉर्ट में, Geography के सभी चैप्टर्स को, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं रिवीजन सीरीज़ की वीडियोस लेकर आऊँगा, तो सभी चैप्टर्स की अलग-अलग वीडियोस अपलोड करना पॉसिबल नहीं है और टाइम भी ज़्यादा नहीं है। तो जो भी इंपॉर्टेंट Topics हैं आपके दोनों बुक से, उनको मैं शॉर्ट में आपको बताऊंगा, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैं आपकी, ये जो बुक है ना आपकी फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन Geography, ये वाली जो आपकी बुक है, इसके अंदर जो आपका चैप्टर है सेकेंडरी एक्टिविटीज़, उसकी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो मैं इसके Topics, उस चैप्टर के Topics नहीं बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। उसकी लिंक मैं आपको नीचे कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप देख लेना, राइट। तो ये जो वीडियो है ना, ये इसकी थोड़ी सी लेंथ बड़ी हो सकती है, बट आप इसको पूरा अच्छे से देखना, नोटबुक लेके बैठ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट मैं आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ उनको लिख लेना, ठीक है। और इसका रिवीजन करके ज़रूर जाना, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, काफ़ी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी, राइट। तो जो भी Topics मैंने उठाए हैं सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो जो आपकी बुक है फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन Geography, उसको मैं पहले स्टार्ट कर रहा हूँ, और आपका जो चैप्टर है वो है, अ, टर्शरी एंड क्वाटरनरी एक्टिविटीज़, ठीक है। इसके मैं आपको कुछ Important Topics बता रहा हूँ जो कि एग्जाम में आने के चांसेस है, वहाँ से क्वेश्चंस। सो यहाँ पर देखो, आपकी बुक में बता रखा है टर्शरी एक्टिविटीज़ के बारे में। तो जो टर्शरी एक्टिविटीज़ है ना, वो कई तरह की होती हैं, जैसे कि यहाँ पर गिवन है, इसके अंदर होता है ट्रांसपोर्ट, हाँ, इसके अंदर ट्रांसपोर्ट होता है। सो ट्रांसपोर्ट और उसके साथ साथ कुछ फैक्टर्स हैं, ये पूरा माइंड मैप है, हाँ, और कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि अफेक्ट करते हैं ट्रांसपोर्ट को, जिसके बारे में मैं आपको अभी बताऊंगा, जैसे कि यहाँ पर डिमांड हो गया, रूट्स हो गए। उसके साथ साथ यहाँ पर ट्रेड एंड कॉमर्स, ये भी एक टर्शरी एक्टिविटी ही है, ट्रेड एंड कॉमर्स, जिसके अंदर दो तरह की एक्टिविटी आती हैं, पहला आता है रिटेल ट्रेडिंग और सेकंड होलसेल ट्रेडिंग। और उसके साथ साथ यहाँ पर दो तरह के मार्केटिंग सेंटर्स होते हैं, rural marketing centre and urban marketing centres. और टर्शरी एक्टिविटीज़ का ही एक टाइप है कम्युनिकेशन, जिसके अंदर टेली कम्युनिकेशन और मास मीडिया आता है। इनमें से मैंने कुछ Important Topics उठाए हैं, जैसे कि टर्शरी एंड क्वाटरनरी एक्टिविटी का जो आपका चैप्टर है उसके अंदर ये वाले Topics, रूरल मार्केटिंग और अर्बन मार्केटिंग में क्या डिफरेंस है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर कि differentiate between rural and urban marketing centres, 3 mark में, तो आपको इसमें एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं रूरल मार्केटिंग और अर्बन मार्केटिंग होता क्या है। तो देखो, rural marketing centres cater, uh, to nearby settlements, these are quasi urban centres, they serve as trading centres of the rudimentary type. तो यहाँ पर होता क्या है, रूरल मार्केटिंग वाले जो ये सेंटर्स होते हैं ना, इसमें क्या होता है, एक तरीके से क्वासी अर्बन सेंटर्स होते हैं और नियर बाय सेटलमेंट्स होती हैं। मतलब आपने देखा होगा गांव में क्या होता है, मार्केटिंग के लिए शॉप्स होती हैं, ठीक है, जो कि इतनी वेल डेवलप नहीं होती जितनी आपको अर्बन मार्केटिंग सेंटर में मिल जाएंगी, अर्बन एरिया के अंदर शहर में मिल जाएंगी, है ना। उसके साथ साथ हम यहाँ पर देखें अर्बन मार्केटिंग सेंटर को, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमें स्पेशलाइज्ड अर्बन सर्विसेज देखने को मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पर हमें गुड्स एंड सर्विसेज की वैरायटी भी ज़्यादा देखने को मिलती है, स्पेशलाइज्ड गुड मिलेंगे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं यहाँ पर हमें मोस्टली लोकल, लोकल जो गुड्स हैं ना, जो कि गांव वाले जो लोग हैं वो कंज्यूम करते हैं, वो देखने को मिल जाएंगे। प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं, इसलिए हम काफ़ी बार बोलते हैं कि हमें शहर जाना पड़ेगा उस काम के लिए, है ना। उसके बाद यहाँ पर होता है in this centres personal and professional services are not well developed. तो पर्सनल और प्रोफेशनल जो सर्विसेज होती हैं, प्रोफेशनल और पर्सनल सर्विसेज यहाँ पर जो है डेवलप नहीं होती प्रॉपर तरीके से। यहाँ पर आपको मोस्टली मंडीज़ देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि होलसेल मार्केट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, रिटेल एरियाज आपको देखने को मिल जाएंगे। मतलब यहाँ पर आपको प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलती, बस यहाँ पर उन्हीं गुड्स की वहाँ पर अवेलेबिलिटी होती है जो कि लोकल लोग वहाँ पर डिमांड करते हैं, ठीक है। लेकिन अर्बन सेंटर में अगर हम ऑन द अदर हैंड देखें तो यहाँ पर स्पेशलाइज मार्केट्स होते हैं। यहाँ पर आपने देखा होगा मॉल, है ना, मॉल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे प्रॉपर तरीके से, अलग अलग टाइप के मार्केट देखने को मिलते हैं और कई सारे टाइप के आपको गुड्स देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पर they are not actually urban centres, but ये अर्बन सेंटर तो नहीं होते, ये जो रूरल वाले होते हैं ये अर्बन सेंटर नहीं होते, बट ये इंपॉर्टेंट होते हैं किन के लिए, ये इंपॉर्टेंट होते हैं ताकि वहाँ पर जो लोकल लोग हैं जो कि उस चीज़ की डिमांड करते हैं उसको फुलफिल कर सकें, ठीक है। सो रूरल मार्केटिंग सेंटर में बेसिकली होता क्या है, यहाँ पर सारे तरह के जो गुड्स है वो अवेलेबल नहीं होते, स्पेशलाइज्ड नहीं होते, है ना। और अगर हम अर्बन मार्केटिंग में देखें तो हमें सारी प्रोफेशनल सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी, सभी तरह के गुड्स एंड सर्विसेज देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर teachers, lawyers, consultant, physician, dentist, ये सारे हमें अवेलेबल, जो भी तरह की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है या फिर कोई भी चीज़ है वो सारी अवेलेबल हो जाती है। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ना, हॉस्पिटल ले लो, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ले लो, सभी मार्केटिंग का पार्ट है, है ना। तो रूरल एरिया में सभी अवेलेबल नहीं होता, बट अर्बन में होता है। ये पॉइंट याद रखोगे तो इसका आप अच्छे से सोल्यूशन लिख सकते हो एग्जाम के अंदर, राइट। उसके बाद मैं अब चलता हूँ सेकंड टॉपिक की तरफ जो कि इसी चैप्टर से है, दैट इज़ ट्रांसपोर्ट। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ट्रांसपोर्ट होता क्या है और आपको क्या बताने हैं, फैक्टर्स बताने हैं जो कि ट्रांसपोर्ट को अफेक्ट करते हैं, है ना। तो देखो ट्रांसपोर्ट क्या होता है, ट्रांसपोर्ट इज एन एक्टिविटी और important service by which people, materials and manufactured goods are physically carried from one location to another. Transport एक ऐसी एक्टिविटी होती है जिसके अंदर क्या होता है, गुड्स एंड सर्विसेज या फिर पीपल वो एक जगह से दूसरी जगह क्या होते हैं, वो ट्रांसफ़र किए जाते हैं, इसे कहते हैं ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट को हम जो है मेजर करते हैं डिस्टेंस के अंदर, है ना। सो जो ट्रांसपोर्ट डिस्टेंस है उसको हम मेजर करते हैं किलोमीटर डिस्टेंस में कि कितना आपने डिस्टेंस ट्रैवल किया, कितना आपको टाइम लगा वहाँ पर पहुँचने में और कितनी आपकी कॉस्ट लगी। तो ट्रांसपोर्ट एक ऐसी एक्टिविटी, ऐसी सर्विस जहाँ पर, जहाँ, जिसमें क्या होता है मटेरियल्स और जो गुड्स होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह पे क्या होते हैं ट्रांसफ़र किए जाते हैं कई सारी चीज़ों को यूज़ करते हुए। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रक है या फिर एरोप्लेन है, हाँ, इसको यूज़ करते हुए, और इसके डिस्टेंस को हम किलोमीटर में, टाइम में या फिर कॉस्ट में मेजर कर सकते हैं। नाउ ट्रांसपोर्ट को कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, तो देखो दो फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं ट्रांसपोर्ट को। पहला है डिमांड। देखो जिस चीज़ की डिमांड नहीं होगी ना वो चीज़ तो एक तरीके से हो ही नहीं सकती, है ना, उसकी प्रोडक्शन ही नहीं होगी। तो डिमांड किस पे डिपेंड है, डिमांड कौन करते हैं, करते, करते हैं हम पीपल ही तो डिमांड करते हैं ना। तो ये जो पीपल है ये डिमांड करते हैं, यानी कि पॉपुलेशन। सो कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, जिनमें से पहला है डिमांड। जितनी ज़्यादा डिमांड होगी उतने ही एक तरीके से ट्रांसपोर्ट की जो फैसिलिटी है वो एक तरीके से क्या होगी, यूज़ होगी, है ना। तो अफेक्ट करता है कौन सा फैक्टर, डिमांड। और डिमांड किस पे डिपेंड है, हम पीपल पे, हम पॉपुलेशन पे। हम होंगे तभी हम डिमांड करेंगे। उसके बाद ट्रांसपोर्ट जो है वो डिपेंड करता है और अफेक्ट कौन सी चीज़ करती है, अनदर पॉइंट जो है वो है रूट्स, मतलब रास्ते। देखो जो एक पर्टिकुलर सपोज करो कोई आपको क्या करना है, सामान भेजना है, है ना, तो वहाँ का जो क्लाइमेट है वो अच्छा नहीं है, वहाँ की रोड अच्छी नहीं है, या फिर वहाँ जो लोकेशन है सिटी की वो प्रॉपरली एक तरीके से दूर है, तो वो चीज़ अफेक्ट नहीं करेगी, है ना। सो जो एक तरीके से फैक्टर्स अफेक्टिंग ट्रांसपोर्ट, तो जो रूट है जिसके अंदर क्या क्या आता है, सिटी की लोकेशन, क्लाइमेट कौन सा टाइप का जो क्लाइमेट है, या फिर वहाँ पर इंडस्ट्री का एरिया है कि नहीं है, रॉ मटेरियल वहाँ पर आ, मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। अगर कोई एरिया है जहाँ पर रॉ मटेरियल आपको मिल जाते हैं या फिर इंडस्ट्रियल सेंटर है, तो वहाँ पर जो ट्रांसपोर्ट है वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। जहाँ पर क्लाइमेट आपको बेकार देखने को मिलता है वहाँ पर जो ट्रांसपोर्ट है वो अच्छे से अवेलेबल नहीं होगा। तो जो रूट है यानी कि जगह जो है, रास्ता है, वो भी डिपेंड करता है और वो भी अफेक्ट करता है ट्रांसपोर्ट को। सो दो हमने देख लिए हैं। सो ट्रांसपोर्ट होता क्या है, कौन कौन से उसमें हम इसको मेजर करते हैं और कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। थ्री मार्क के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो टूरिज़्म क्या होता है, टूरिज़्म एक ऐसी एक्टिविटी होती है जो जिसको किया जाता है किसके लिए, रिक्रिएशन के लिए, बिजनेस के पर्पज़ से नहीं किया जाता। रिक्रिएशन का मतलब होता है जब आप एंटरटेनमेंट के लिए जाते हो, है ना। तो जब आप एंटरटेनमेंट के पर्पज़ के लिए जाते हो या फिर इंजॉय करने के लिए, उसे कहते हैं टूरिज़्म। ये टूरिज़्म कई सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है। जैसा कि आपने देखा होगा वैष्णो देवी के अंदर, अगर आपने सुना है नॉर्थ इंडिया में, तो वहाँ पर कई सारे रेस्टोरेंट हैं, वहाँ पर कई सारे ट्रांसपोर्टेशन की जो चीज़ें हैं वो ओपन हो चुकी हैं, जिससे क्या होता है एक तरीके से एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड होती है। लोग आएंगे एज अ टूरिज़्म, अपना दर्शन करने आएंगे या फिर किसी जगह पे घूमने फिरने आएंगे, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर एंटरटेनमेंट की वहाँ पर चीज़ें खुल चुकी हैं, शॉप्स हैं वहाँ पर, ताकि वो सामान उनको बेच सकें जो भी टूरिस्ट आएंगे। ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मील्स, अकोमोडेशन, उनकी रहने की जगह, जैसे कि होटल्स वगैरह, ठीक है। उसके बाद कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं टूरिज्म को, तो देखो डिमांड, अगेन डिमांड नहीं होगी तो एक तरीके से कुछ हो ही नहीं सकता। और डिमांड किस पे डिपेंड है, तो देखो हॉलीडेज़ जो है ना वो बढ़ती जा रही हैं, मतलब एक तरीके से हॉलीडेज़ अब प्रॉपरली मिलती हैं प्राइवेट जॉब्स के अंदर, और जो हमारा ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है तो लोग जाते हैं, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है, उनकी इनकम बढ़ रही है, उनको लेजर टाइम चाहिए, मतलब एक तरीके से उन्हें घूमने फिरने का, आराम करने का टाइम चाहिए। तो ओवरऑल डिमांड जो है ना टूरिज्म की वो बढ़ती जा रही है, लोग घूमना फिरना काफ़ी पसंद करते हैं, है ना। उसके साथ साथ ट्रांसपोर्ट, जितनी अच्छी ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल होगी तो उतना ही आप घूमने फिरने जाओगे। सपोज़ करो आपको कहीं पर जाना है और आपने देखा वहाँ पर कोई एरोप्लेन नहीं जाता या फिर मतलब प्रॉपर फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। वैसे अभी के ज़माने में, अभी के टाइम पे अगर हम देखें तो फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, बट आप अज्यूम कर सकते हो कि फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है तो आप अपने प्लान को कैंसिल कर दोगे, है ना। तो इसीलिए जो ट्रांसपोर्ट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर क्या टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होनी चाहिए, जैसे कि एक्सपेंशन हो रहा है एयरपोर्ट्स का, एयरपोर्ट्स का, एयर ट्रांसपोर्ट का, ठीक है, जिसके थ्रू हम ईजिली ट्रैवल कर सकते हैं, भले ही थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है बट हम एक तरीके से फास्ट, है ना, रैपिड, बहुत जल्दी इसमें ट्रैवल कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ टूरिस्ट की अट्रैक्शंस होती हैं कि जो ये टूरिज़्म में के अंदर जो टूरिस्ट पीपल होते हैं ये मतलब कहाँ पर घूमना फिरना पसंद करते हैं। तो देखो ऐसी जगह पे जाएंगे, क्लाइमेट वाली जगह पे जहाँ पर कोल्ड एरिया होगा या फिर वार्म एरिया होगा, है ना। आपने देखा होगा कि इंडिया के अंदर बहुत लोग ये जो कुल्लू मनाली, शिमला, यहाँ पर जाना पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ पर ठंडा एरिया होता है, तो यहाँ पर वो एक तरीके से इंजॉय करना चाहते हैं कोल्ड क्लाइमेट को, जो कि मे बी उनकी जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ पर उनको ना मिलता हो, है ना। उसके साथ साथ हिस्ट्री एंड आर्ट, तो बहुत लोग जाते हैं घूमने। देखो इसको ना आप एक तरीके से याद कर लो कि लोग कहाँ कहाँ घूमने जाते हैं, ठीक है, तो इससे आपका ये जो टॉपिक है वो समझ में आपको आ जाएगा। तो देखो कुछ लोग जाते हैं घूमने हिस्ट्री एंड आर्ट की चीज़ों को देखने, जैसे कि कोई चर्च हो गया, मॉन्यूमेंट हो गया, ताजमहल, जामा मस्जिद वगैरह, है ना, इन इनको देखने जाते हैं, या फिर कोई आर्कोलॉजिकल साइट हो गई। कल्चरल और इकोनॉमी वाली चीज़ों को देखने जाते हैं, वहाँ के लोकल जो कस्टम है उनको देखने, या फिर इथनिक वहाँ के जो लोकल रीति रिवाज हैं उन उनको देखने, वहाँ का खाना इंजॉय करने, ठीक है। उसके बाद बहुत लोगों को वहाँ का लैंड के लैंडस्केप पसंद होता है कि वहाँ के वहाँ पर माउंटेन्स हैं, लेक्स हैं, बीच, है ना, बीच के लिए बहुत फेमस है गोवा, तो बहुत लोग गोवा विजिट करना चाहते हैं और जाते भी हैं, राइट। तो ये था टूरिज़्म, कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं और टूरिस्ट की अट्रैक्शन कौन कौन सी चीज़ें हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट आपका चैप्टर है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, जिसके अंदर देखो आपकी बुक में गिवन है मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, है ना, जिसके अंदर है land transport, water transport, air transport, pipelines. Land के अंदर हमने पढ़ रखा था रोड्स के बारे में, highways, border roads, railways. Water के अंदर sea routes, ocean routes, coastal shipping, shipping canals और इनलैंड वाटरवे। इसके अंदर मैंने आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक डाले हैं, वो है रेलवे।
रेलवे, ठीक है, रेलवे। तो देखो यहाँ पर क्या है, Europe has one of the most dense rail networks in the world, है ना। तो यहाँ पर क्या यूरोप के अंदर आप देखोगे तो बहुत बड़ा एक तरीके से, अ, रेल नेटवर्क है। इसके पीछे का रीज़न है बिकॉज ये डेवलप एरिया है, डेवलप कॉन्टिनेंट है, और यहाँ पर ही हमें फर्स्ट टाइम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन देखने को मिला। आपने आई होप इसके बारे में हिस्ट्री में पढ़ा होगा, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन देखने को मिला। तो इंडस्ट्री डेवलप होंगी, आपको उसको जो भी सामान प्रोड्यूस होगा उसे आपको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए, अ, रेलवेज तो चाहिए ना। तो इसीलिए हमें यूरोप में एक तरीके से डेंस रेल नेटवर्क देखने को मिलता है। और जो लेंथ है इस नेटवर्क की वो है four lakh forty thousand kilometre, right. उसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट रेल हेड्स हैं वो है लंदन, पेरिस, ब्रसेल्स के अंदर। और यहाँ पर हमें अंडरग्राउंड रेलवे भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि लंदन के अंदर है, पेरिस के अंदर है, ठीक है। रशिया के अंदर अगर हम देखें तो उसकी जो पूरी 90% की जो ट्रांसपोर्ट की रिक्वायरमेंट है वो खाली रेलवे फुलफिल कर देता है, यानी कि आपको 90% तो वहाँ पर रेलवे वाला ट्रांसपोर्टेशन देखने को मिलेगा, है ना। 90% कहाँ पर? रशिया के अंदर। नॉर्थ अमेरिका के अंदर अगर हम देखें, अ-, अब हम सारे कॉन्टिनेंट का देख रहे हैं, हमने यूरोप का देख लिया, यहाँ पर हम रशिया का देख रहे हैं, यहाँ पर हम नॉर्थ अमेरिका का देख रहे हैं। तो यहाँ पर 40% है पूरे वर्ल्ड का total rail network North America के अंदर। और उसके साथ साथ यूएसए के अंदर अगर हम देखें तो यूएसए के अंदर जो मोस्टली उसके अर्बन इंडस्ट्रियलाइज और अर-, अर्बनाइज रीजन्स है ना, वहाँ पर आपको ज़्यादा रेलवे देखने को मिलेंगी। तो जहाँ पर ज़्यादा नीड होगी वहाँ पर रेलवेज़ आपको देखने को मिलेंगी। जो ज़्यादा डेवलप होगा, जो ज़्यादा गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है, वहाँ पर रेलवेज़ देखने को मिलेंगी, राइट। उसके साथ साथ साउथ अमेरिका जैसी कंट्रीज़ हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो दो रीजन्स के बारे में बता रखा है, पंपास अर्जेंटीना का और ब्राज़ील, ये कंट्री है, ठीक है, अर्जेंटीना कंट्री है, हाँ, और ब्राज़ील एक कंट्री है। तो यहाँ पर हमें डांस देखने को मिलेगा, रेल नेटवर्क। उसके साथ साथ यहाँ पर, यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पर वेस्ट टू ईस्ट हमें एक बहुत बड़ा रेलवे, अ, लाइन, रेलवे लाइन देखने को मिलती है, जो कि पर्थ से सिडनी की तरफ जाती है। So this is west area and this is east. So यहाँ पर पर्थ से लेकर सिडनी, ठीक है। सो ये था रेलवेज़ के ऊपर। आपके बुक में ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज गिवन है, जैसे कि साइबेरियन, साइबेरियन वाला, ठीक है, उसके बाद कैनेडियन, है ना, सो कैनेडियन के बारे में गिवन है, फिर ऑस्ट्रेलियन वाला गिवन है। तो इनका आपको क्या याद करना है, आपको याद करना है कि ये जो रेल है वो कहाँ से कहाँ तक जाती है और कौन-कौन से एरियाज को कवर करती है, ये आप बुक में से पढ़ लेना, ठीक है, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सो इस चैप्टर से मैंने आपको बता दिया कि रेलवेज़ जो कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स की हैं, क्या फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं रेलवे को, मतलब वहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्शन वगैरह होनी चाहिए, जितनी ज़्यादा वहाँ पर प्रोडक्शन होगी, ठीक है, और जितना वो डेवलप कॉन्टिनेंट होगा उतनी ज़्यादा वहाँ पर आपको रेलवेज़ देखने को मिलेंगी डेवलप। और कुछ रीजन्स हैं और थोड़ा सा डेटा है वो याद कर लेना।
Next is cyber space. So cyber space और internet is the electronic digital world for communicating, for accessing data information over computer networks without physical movement of the sender और रिसीवर। साइबर स्पेस को आप समझ सकते हो किस तरीके से, एज अ इंटरनेट, ठीक है। तो साइबर स्पेस होता क्या है, साइबर स्पेस के अंदर जो ये इंटरनेट है वहाँ पर होता क्या है, उसमें जो भी सेंडर है वो क्या करता है, मतलब जिसको भी मैसेज भेजना है, इंफॉर्मेशन भेजनी है, वो भेज सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है बिना फिजिकली मूवमेंट। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इंटरनेट हमारे पास है, कितना इंपॉर्टेंट है आज के लिए। हमें किसी को भी मैसेज भेजना है तो हम इजीली से भेज सकते हैं, टाइम भी नहीं लगता उसमें, है ना। यही साइबर स्पेस है। तो साइबर स्पेस एक तरीके से इंटरनेट है जिसके थ्रू आप कई सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हो, जैसे कि ईमेल कर सकते हो, ई कॉमर्स, ई लर्निंग जो कि आप कर रहे हो अभी, ठीक है। आपका इंटरनेट खर्च हो रहा है, आप ये जो वीडियो देख रहे हो, है ना। So this is e learning, e governance. और इसके साथ साथ ये जो साइबर स्पेस है जिसके थ्रू हम कम्युनिकेट करते हैं पीपल के साथ बिना फिजिकली मूवमेंट करे हुए, है ना, सेंडर और रिसीवर के बीच में कम्युनिकेशन होता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये एक्सपेंड कर रही हैं, आपको भी पता है इंटरनेट है कितना एक्सपेंड कर रहा है, है ना। इसका यूज़ कोविड नाइन्टीन के बाद तो इसका इसका यूज़ ज़्यादा ही बढ़ गया है, एक्सपेंडिंग हो रही है सारी चीज़ें। और अगर इसके इसके ऊपर क्वेश्चन आता है जो कि मैं आपको बताऊंगा, ये वाला इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको उसमें एडवांटेज बता देना इंटरनेट के, जो कि आप आराम से अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, राइट। सो क्वेश्चन आ सकता है डिफाइन साइबर स्पेस होता क्या है, also mention importance of internet in the present world. कितना सिंपल क्वेश्चन है, थ्री मार्क आपके आराम से बन जाएंगे। ये वाली डेफिनेशन लिख देना कि क्या होता है साइबर स्पेस जिसमें कम्युनिकेशन होती है, राइट। और ये सारे आप इसमें एग्जाम्पल के तौर पे इसको लिख सकते हो। एंड एडवांटेज ऑफ इंटरनेट कि इससे हम क्या कर सकते हैं, इससे कोई भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, एजुकेशन हम कर सकते हैं, है ना। और इसके थ्रू हम कई सारी चीज़ों की बुकिंग्स भी कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं, राइट। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर है हमारा mineral and energy resources. So mineral क्या होता है ये आप टू मार्क के लिए पढ़ लेना। दो तरह के मिनरल रिसोर्स होते हैं, मेटालिक, नॉन मेटालिक। मेटालिक जिसके अंदर मेटल्स होंगे, नॉन मेटलिक में obviously non metals. Metal metallic जो मिनरल है उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, पहला है फेरस, दूसरा है नॉन फेरस। फेरस जिसके अंदर आयरन का कंटेंट अवेलेबल होता है, है ना, इसका example iron, manganese. Non ferrous जिसके अंदर आयरन का कंटेंट नहीं होता, जैसे कि बॉक्साइट, है ना, कॉपर, इसमें आपको आयरन नहीं देखने को मिलेगा कॉपर के अंदर और बॉक्साइट के अंदर। उसके बाद नॉन मेटालिक भी दो पार्ट्स में डिवाइड है, एक तो फ्यूल मिनरल जिसमें कोल, पेट्रोलियम, कोल, ठीक है, पेट्रोलियम और आपको नेचुरल गैस देखने को मिलेगी। और कुछ अदर नॉन मेटालिक मिनरल्स जैसे कि मीका, है ना, और ग्रेफाइट, इनमें से आप दो तीन याद रखना। सो ये क्वेश्चन आप, आपसे पूछा जा सकता है कि आपको क्लासीफाई करना है, जैसा कि आप यहाँ पर भी देख सकते हो, यहाँ पर मैंने बता रखा है कि आपको क्लासीफाई करना है मिनरल को into two groups on the basis of chemical and physical properties. Give one example of mineral of each group. तो दोनों ग्रुप के जो मिनरल हैं उनके आपको एग्जाम्पल भी देने हैं और क्लासीफाई करना है केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे ही। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि एक है मेटालिक, एक है नॉन मेटालिक, और उसके भी अलग अलग दो पार्ट्स में डिवीजन है, ठीक है। उसको आप एक्सप्लेन कर देना और उसको एक तरीके से उसके एग्जाम्पल भी लिखना, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। अब ये जो मिनरल रिसोर्सेज है ना, उनको कंजर्व करने के कुछ वेज हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है कि what are the ways through which we can conserve our mineral resources. तो आप बता सकते हो कि हमें क्या करना चाहिए, रिन्यूएबल रिसोर्सेज को यूज़ करो, इनको यूज़ मत करो कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस को, है ना, रिन्यूएबल को करो जिनको हम रिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद हमें recycle scrap metals, scrap metal जो कि वो मेटल जो कि हमने बच नहीं जाते, जैसा कि आप कोई बड़ा सामान बना रहे हो तो उसके बाद छोटे छोटे कुछ मटेरियल बच जाते हैं, तो जो बचे हुए मेटल्स हैं उनको आप यूज़ कर सकते हो। और उसके साथ साथ वो चीज़ जो कि हमारे लिए स्केयर है, जिसकी अवेलेबिलिटी कम है, स्ट्रैटेजिक है, इंपॉर्टेंट है, उस मिनरल मिनरल का एक्सपोर्ट नहीं करना। सो, वो मिनरल्स जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उनका हमें एक्सपोर्ट भी नहीं करना, हमारे पास अपने लिए बचा के रखना है और फ्यूचर जनरेशन के लिए, राइट। सो मिनरल मिनरल क्या होता है, टाइप ऑफ मिनरल मेटालिक जिसके अंदर फेरस नॉन फेरस आते हैं। So metallic, ferrous, non ferrous, non metallic, fuel और अदर नॉन मेटालिक मिनरल्स और कंजर्वेशन वाला टॉपिक। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे, जो कि है हमारा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज। तो देखो आपकी बुक में गिवन है कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, हाँ, और उसके बाद non conventional source of energy. तो जो कन्वेंशनल है ना उसमें यही आएंगे, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, इनके बारे में आप थोड़ा थोड़ा लिख देना। यहाँ पर मैंने आपके लिए एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड की है नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज की, जिसके अंदर आता है यूरेन, ये आता है nuclear energy, solar energy, wind energy, geothermal energy, biogas. इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो देखो न्यूक्लियर एनर्जी सोर्सेज यानी कि जो न्यूक्लियर हमारे आ, क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, है ना, जैसे कि यूरेनियम, थोरियम, हम्म, इनसे हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। तो uranium and thorium are the main mineral that are use to generate nuclear energy. और यूरेनियम के डिपॉजिट आपको देखने को मिल जाएंगे राजस्थान में, उदयपुर, कोई भी दो स्टेट के आप याद रख लेना डिपॉजिट्स, छत्तीसगढ़ दुर्ग डिस्ट्रिक्ट में और महाराष्ट्र भंडारा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, महारा महाराष्ट्र में भंडारा हो रहा है, ऐसा भी आप याद रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सोलर एनर्जी की बात करें तो सोलर एनर्जी के अंदर यहाँ पर क्या होता है, सोलर सेल्स होते हैं जिनको फोटोवोल्टिक सेल्स भी कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये सेल क्या करते हैं, जो भी हमें सन से जो भी हमें सन से क्या मिल रही है, एनर्जी मिल रही है, उसको वो ट्रैप कर लेंगे और उसके बाद उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाएगा।
इसको यूज़ किया जाता है हीटर्स के अंदर, क्रॉप डायर ड्रायर्स के अंदर, कुकर्स के अंदर। और जो हमारे वेस्टर्न वाले, देखो इंडिया का मैं यहाँ पर मैप ड्रॉ करूँ तो हमारे ये जो वेस्ट वाले हमारे स्टेट्स हैं जैसे कि राजस्थान, गुजरात, इन वाले स्टेट में हाई पोटेंशियल है सोलर एनर्जी का, और इंडिया फेमस है सोलर एनर्जी के उसमें प्रोडक्शन में, ठीक है। सो यहाँ पर आप इसके सोलर एनर्जी के बारे में इतना लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर हमारी विंड एनर्जी, तो विंड एनर्जी में आपने देखा होगा टरबाइंस को मूव किया जाता है ऐसा करके, आपको, आपको पता होगा, ऐसे करके आपने ये वाली इमेज फेमसली देखी होगी, है ना। तो यहाँ पर जो टरबाइन है ये घूमते हैं और उसके बाद यहाँ पर मतलब ये जो ये एक तरीके से ये जो पूरा एक स्ट्रक्चर होता है इसको घुमाया जाता है, फैन टाइप लगता है ये, और उसके बाद टरबाइन को टरबाइन घूमता है, फिर उसके बाद उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी मतलब जो मूव कर रही है यहाँ पर, of wind can be directly converted into electrical energy through turbine mechanism. उसके बाद राजस्थान, गुजरात, वही वाले स्टेट्स हैं सोलर वाले, ये वाले स्टेट जहाँ पर हाई पोटेंशियल है विंड एनर्जी का। उसके बाद जियोथर्मल एनर्जी, वो एनर्जी जो कि प्रोड्यूस की जाती है कहाँ से, देखो हमारा जो अर्थ है आपको पता होगा उसमें मैग्मा देखने को मिलेगा, हीट देखने को मिलेगी, तो जो हमारा अर्थ का इंटीरियर है वहाँ से उस एनर्जी को निकाला जाता है, उस गर्मी को, और उसे उस गर्मी को कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी में, है ना। तो वो भी एक तरीके से हमारा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स है जिसके थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी और एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। बायोगैस या बायोगैस जैसा कि देखो कितना सारा वेस्ट जनरेट होता है, एग्रीकल्चरल वेस्ट होता है, म्यूनिसिपल वेस्ट होता है, इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है, तो इस वेस्ट को, इस बायोलॉजिकल प्रोडक्ट को हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो वो एनर्जी जो कि ड्राइव की जाती है इन सभी चीज़ों से, उसको हम कहते हैं बायोगैस। और यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है ओखला के अंदर दिल्ली में, ये इसका एग्जाम्पल है, जहाँ पर इस तरीके से एनर्जी जनरेट की जाती है और ये पॉल्यूशन भी नहीं होता। पहली बात, ये जो नॉन कन्वेंशनल वाला है इसमें पॉल्यूशन आपको नहीं देखने को मिलेगा, है ना। इससे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीव कर सकते हैं, मतलब कि इस तरीके से रिसोर्स को यूज़ करें जिसमें हमारी नीड्स तो सेटिस्फाई हो जाए और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी हम कुछ रिसोर्सेज को बचा लें। तो ये इंपॉर्टेंट तरीका है, राइट। तो इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, that is planning and sustainable development in Indian context. इसमें आपकी बुक में केस स्टडी गिवन है, integrated tribal development project in Bharmour region, ठीक है। इसको पढ़ते हैं। तो देखो है क्या, भारमोर एक प्लेस है जो कि कहाँ पर लोकेटेड है, हिमाचल प्रदेश के अंदर, है ना। और हिमाचल प्रदेश के चंबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये एक ट्राइब है, मतलब एक रीजन है ये भारमोर। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ना एक ट्राइब रहती है जो कि अभी भी रहती है, गद्दीज।
देखो हुआ क्या यहाँ पर, इनकी जो कंडीशन थी ना एक टाइम पे बहुत ख़राब थी। यहाँ का जो क्लाइमेट था वो बेकार था, रिसोर्सेज भी नहीं थे, एनवायरनमेंट फ्रेजाइल था, बेकार एनवायरनमेंट था, है ना। उसके साथ साथ इन लोगों को ढंग से काम भी नहीं मिलता था, एक तरीके से इनको गवर्नमेंट में एजुकेशन में इन्वॉल्व नहीं किया जाता था। इसी को हम आइसोलेशन कहते हैं, मतलब अपने आप को बाहरी दुनिया से काट लेना, है ना। सोशियो इकोनॉमिक डेप्रीवेशन था इनके साथ, एक तरीके से डेप्रीवेशन था इनके साथ, डिस्क्रिमिनेशन वगैरह भी किया जाता था। इनकी जो इकोनॉमी थी वो लार्जली किस पे डिपेंड थी, एग्रीकल्चर पे and allied activity such as sheep और गोट रियरिंग। तो जो एनिमल का रियरिंग की जाती है उस पर डिपेंड थी इनकी इकोनॉमी, मतलब उनसे ही उनका गुजारा होता था, राइट। अब यहाँ पर होता क्या है, इनकी जो कंडीशन थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो हुआ क्या, इनके लिए इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लाया गया भारमोर के अंदर, है ना। तो क्वेश्चन आपसे क्या कैसा आएगा, explain the main aims of Bharmour tribal area development plan. तो इसको हम स्टडी करते हैं क्या था इस प्लान के अंदर। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर गद्दीस को इंक्लूड कर लिया गया शेड्यूल ट्राइब्स में। अब देखो इनको शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड कर लिया, उससे क्या होगा, आपको पता है कितनी रिलैक्सेशन मिलती है जॉब्स के अंदर, गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, है ना, एजुकेशन के अंदर इन्हें एक तरीके से रिजर्वेशन मिलनी स्टार्ट हो गई, तो इनका भला होगा, है ना, ये गवर्नमेंट में इन्वॉल्व होंगे, ये अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। उसके साथ साथ यहाँ पर इनका जो डेवलपमेंट प्रोसेस था वो स्टार्ट हो गया और फाइव ईयर प्लान हम लेकर आए थे, है ना, उसमें जो पांचवा फाइव ईयर प्लान था उसमें क्या हुआ, उसमें भारमोर को, ठीक है, भारमोर को क्या मान लिया गया, पांच में से एक ऐसी जगह मान ली गई, was designated as one of the five integrated tribal development project in Himachal Pradesh. तो इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो कि चलाया गया था ताकि हम जो भी ट्राइब्स हैं उनकी डेवलपमेंट कर सकें, तो उनमें से उन उस प्रोजेक्ट में इस वाली जो जगह है भारमोर, इसको रख लिया गया। और इसके बाद क्या हुआ, जो अनडेवलप्ड इकोनॉमी थी और यहाँ पर ये जो लोग अनडेवलप्ड थे ये डेवलप में कन्वर्ट हो जाते हैं, है ना, तो इनकी डेवलपमेंट हो जाती है। तो क्या क्या एक तरीके से इसमें एम्स होते हैं इसके, तो इसके एम्स थे जैसा कि इनकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसको इम्प्रूव करना है, जो गैप है हिमाचल प्रदेश के इस वाले डिस्ट्रिक्ट में और दूसरे वाले जो डिस्ट्रिक्ट है उनमें जो भी गैप है डेवलपमेंट को लेकर जो भी गैप है उसको हमें कम करना है और बराबर करना है कि जितनी ये वाला डिस्ट्रिक्ट डेवलप है उतना ये भी होना चाहिए, है ना। उसके बाद प्रायोरिटी ज़्यादा दी गई ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन को लेकर, ठीक है, और एग्रीकल्चर पे। तो जो मेन प्रायोरिटी दी गई वो दी गई एग्रीकल्चर पे, ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट पे, कम्युनिकेशन पे, ताकि ये जो भी लोग हैं अच्छे से एग्रीकल्चर कर सके और जो ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन है, है ना, ताकि ये ट्रांसपोर्ट कर सकें, आपस में बातचीत कर सकें और ये जो आइसोलेशन की इनकी जो प्रॉब्लम थी वो कम हो जाए।
है ना। उसके बाद क्या क्या अचीवमेंट हुई, हमने ये प्रोग्राम देख लिया, इसका एम क्या था वो देख लिया, क्या इसने कुछ अचीव भी किया? जी हाँ, अचीव किया था, जैसे कि डेवलपमेंट हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर का, स्कूल्स बनाए गए, हेल्थ फैसिलिटीज़ दी गई, पोर्टेबल वाटर दिया गया, रोड्स बनवाई गई, कम्युनिकेशंस एंड इलेक्ट्रिसिटी में इंप्रूवमेंट हुई। उसके साथ साथ यहाँ पर जेंडर गैप कम हो गया, यानी जो लिटरेसी रेट थी वो बढ़ गई, मेल की भी एज वेल एज फीमेल की भी, है ना। उसके बाद जो सेक्स रेशियो है उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ और जो चाइल्ड मैरिजेस थी वो कम हो गई। तो एक तरीके से ये अचीवमेंट है किसकी, I T D P, I T D P, ठीक है, इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम और प्लान, ठीक है। तो ये प्लान चलाया गया, ये प्रोग्राम था, और किस तरीके से जो भारमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये स्टार्ट होता है, भरमौर जो कि प्लेस है चंबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर, और चंबा डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश वाले एरिया में है, राइट। तो इसको हमने अच्छे से कर लिया। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो इससे क्वेश्चन आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, आप कर लेना, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं एक और टॉपिक के ऊपर। आपकी बुक में केस स्टडी गिवन है इंदिरा गांधी कैनाल नहर कमांड एरिया। देखो होता क्या है, आपको पता होगा इंडिया के अंदर, ये आप मैप देखो, इस मैप से आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो इंडिया का जो नॉर्थ साइड है ना, वो उसमें काफ़ी सारी रिवर्स देखने को मिलती हैं, जैसे कि इंडस रिवर और जिसकी उसकी कई सारी ट्रिब्यूटरीज, जैसे कि सतलज रिवर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ये, यहाँ पर ये ब्यास रिवर, हम्म, आई थिंक इस वाले में सतलज दो बार गिवन है, हम्म, मतलब कई सारी रावी, ब्यास, सतलज, झेलम, ये रिवर्स आपको देखने को मिलेंगी जो कि इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं। अब यहाँ पर कई सारी जो है रिवर्स आपस में मिल भी जाती हैं, और यहाँ पर जो वाटर की अवेलेबिलिटी है, जो कि मैं नॉर्थ वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ, पंजाब वाले एरिया में, ठीक है, और उसके बाद हिमाचल वाले एरिया में, जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में वाटर की अवेलेबिलिटी देखने को मिल जाती है आराम से, है ना। लेकिन राजस्थान वाला जो एरिया है, गुजरात वाला एरिया है, यहाँ पर वाटर की अवेलेबिलिटी बहुत कम होती है ऑलवेज, क्योंकि डेजर्ट वाला एरिया है, ठीक है। तो हुआ क्या, यहाँ पर एक इन्होंने क्या किया, कैनल बनाने का सोचा, Indira Gandhi canal command area कहते हैं, जहाँ पर इन्होंने क्या किया, ये जो बर-, बराज बनाया एक, ठीक है, बैराज मतलब एक तरीके से डैम टाइप होता है, जिसमें वाटर का जो डायरेक्शन है ना उसको, अ, अलग तरीके से कर देते हैं। पानी इस तरीके से जा रहा है, आप उसकी, अ, डायरेक्शन को डाइवर्ट कर दोगे इस साइड बैराज बना के, ताकि जो वाटर है वो इस साइड आ जाए। तो ये जो रिवर्स इस तरीके से फ्लो हो रही थी उसको बैराज बना के इधर कर दिया गया ताकि वो पानी राजस्थान में भी पहुंचाया जा सके। तो ये आप जो देख रहे हो, ये वाला मेरी पेन जो दे आप देख रहे हो इधर, इसको कैनाल बनाया। और ये जो एरियाज है जैसलमेर, जैसलमेर वाला एरिया और भी कई सारे जो एरिया हैं, बीकानेर, इनमें पानी पहुंचाया गया और जो वाटर की प्रॉब्लम थी उसको सॉल्व किया गया। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसका आइडिया दिया था कुंवर सेन ने 1948 में। इसको लॉन्च किया गया 31 मार्च 1958 में, ठीक है। The canal originate at Harike barrage Punjab state में, और उसके बाद ये जो पाकिस्तान का बॉर्डर है, ये पाकिस्तान का ये वाला बॉर्डर उसके पैरेलल में जा रहा है ना, ये पाकिस्तान का बॉर्डर इसके पैरेलल में जाता है।
और जो राजस्थान वाले एरिया है उसमें पानी पहुंचाया गया, है ना। और इसका दो फेज़ में कंस्ट्रक्शन किया जाता है कैनाल का। पहले स्टेज में गंगानगर, हनुमानगढ़, नदन जो पार्ट्स है बीकानेर के डिस्ट्रिक्ट के, वहाँ पर पानी पहुँचाया जाता है। और दूसरा वाला जो यहाँ पर स्टेज है, इनमें Bikaner, Jaisalmer, Barmer, Jodhpur, Nagpur and Churu district of Rajasthan यहाँ पर पानी पहुँचाया जाता है इस कैनाल्स के थ्रू, ठीक है। अब ये जो कैनाल है इसको बना दिया गया, ठीक है, उसके बाद पानी भी आ गया उनके पास। तो क्या क्या इसके इफ़ेक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं, एनवायरनमेंट पे क्या इसके इफ़ेक्ट पड़ा। तो देखो यहाँ पर हुआ क्या, पहले सॉइल, सॉइल जो है उसमें मॉइस्चर की अवेलेबिलिटी नहीं थी, मतलब मॉइस्चर मतलब पानी है ना, वो मिलने लग, मिलने लग गया। पानी है तो अफॉरेस्टेशन होगा, पेड़ ज़्यादा डेवलप होंगे, पैस्चर डेवलपमेंट हो जाएगी। उसके बाद लैंड ग्रीन ग्रीन हो जाएगा जब आप पेड़ लगा रहे हो। इसका एनवायरनमेंट पे एक नेगेटिव इफेक्ट भी पड़ा जो कि था वाटर लॉगिंग और सॉइल सैलिनिटी की प्रॉब्लम, है ना। तो वाटर लॉगिंग, लॉगिंग की जो प्रॉब्लम है, वाटर भरना, वो बढ़ गई थी, और जो सॉइल है वो सैलाइन हो गई थी, मतलब उसमें जो सॉल्ट की क्वालिटी है वो बढ़ गई थी, क्वांटिटी, ठीक है। सो जो सॉइल की क्वांटिटी है वो बढ़ गई थी। तो ये था इफेक्ट इंदिरा गांधी कैनाल का एनवायरनमेंट के ऊपर कि अच्छा अच्छा फ़र्क भी पड़ा, ठीक है। अफोरेस्टेशन हुआ, ग्रीनरी बढ़ी वहाँ पर, सब कुछ हरा हरा हो गया, मॉइस्चर बढ़ी बढ़ा वहाँ पर, विंड इरोजन वहाँ पर जो है कम हो गया। और नेगेटिव इफेक्ट था कि जो वाटर है, अब आपके पास ज़्यादा पानी है तो वो पानी एक तरीके से क्या होगा, भरा रहेगा, वाटर लॉगिंग हो जाएगी। क्योंकि देखो आपने कोई भी चीज़ बना तो दी, बट उसका प्रॉपर तरीके से यूज करना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से आप उसको यूज़ कर रहे हो। उसके बाद यहाँ पर इसका इफेक्ट क्या पड़ा एग्रीकल्चर के ऊपर, तो क्या होगा, एग्रीकल्चर में इरिगेशन डेवलप होगा, उससे क्या होगा, कल्टीवेटेड लैंड यहाँ पर बढ़ेंगे और क्रॉपिंग अच्छी होगी। और नेगेटिव इफेक्ट में क्या होगा, जो सॉइल है उसकी सैलिनिटी बढ़ गई, है ना। क्योंकि देखो क्या होगा, जब आपके पास पानी है, आप अच्छे से एग्रीकल्चर करोगे, फर्टिलाइज़र यूज़ करोगे, उससे क्या होगा, जो सॉइल है वो सलाइन बन जाएगी, सॉल्ट की क्वालिटी बढ़ जाएगी, जिससे आई मीन क्वांटिटी बढ़ जाएगी, और जिससे क्या होगा, uh, एक तरीके से वहाँ पर प्रॉब्लम होगी, है ना, और वो जो सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी और वाटर लॉगिंग की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ गई, है ना। तो ये था Indira Gandhi canal command area, जहाँ पर क्या होता है, पानी पहुँचाया जाता है जो हमारी इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं और हरी के बैराज बना के पानी का जो बहाव है उसको डाइवर्ट किया जाता है, राजस्थान में पहुंचाया जाता है। दो फेज़ में होता है, ठीक है। पहले फेज़ में कुछ सिटीज़ को फ़ायदा होता है, दूसरे फेज़ में कुछ सिटीज़ को। और क्या होता है, इस इंदिरा गांधी कैनाल का क्या फ़र्क पड़ा एनवायरनमेंट पे, क्या इफेक्ट था और क्या इफेक्ट था एग्रीकल्चर पे, तो मोस्टली हमें पॉजिटिव इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है आपका ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, जिसके अंदर ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन सा, रोड ट्रांसपोर्ट वाला, ठीक है। सो ये क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आ सकता है, write any six characteristics of road transport in India. तो यहाँ पर जो इंडिया है ना, मैं आपको करेक्टरिस्टिक्स बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो इंडिया है उसके अंदर आपको 42.3 लाख किलोमीटर की रोड्स देखने को मिलेंगी, और इंडिया उन कंट्री में से एक है जहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, लार्ज रोड नेटवर्क देखने को मिलेगा।
और रोड ट्रांसपोर्ट कैरी करता है 85% पैसेंजर को और 70% ऑफ, इस जगह आप गुड, गुड बोल सकते हो, है ना, गुड्स, ठीक है। फ्राइट की जगह आप गुड्स बोल सकते हो कि यहाँ पर क्या करता है, रोड को यूज़ करते हुए 85% जो पैसेंजर है वो एक तरीके से उसको यूज़ करते हैं और 70% गुड्स को कैरी किया जाता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाया जाता है। कैसे? आ, गुड्स को पहुँचाया जाता है रोड्स के थ्रू, राइट। उसके बाद थर्ड यहाँ पर क्या है, various attempts are made to modernise and improve the condition of roads. तो कई सारे यहाँ पर प्लान्स लाए गए, है ना, जैसे कि Nagpur plan, 20 year road plan. तो कई सारे प्लान लाए जा रहे हैं जिसमें जो रोड्स हैं उनको अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हैं। जो यहाँ पर मेटल रोड हैं उनको बढ़ाना है as compare to unmetal road. आपने देखा होगा अनमेटल रोड मोस्टली आपको रूरल वाले एरिया में देखने को मिल जाएंगी, लेकिन हमें मेटल रोड डेवलप करनी है, है ना। और यहाँ पर जो रोड्स हैं उनको क्लासीफाई कर रखा है अलग-अलग पॉइंट्स में, अलग-अलग कैटेगरीज में, जिससे क्या कर सके हम on the basis of, on the purpose of construction and maintenance in national, ठीक है। तो मेंटेनेंस के बेसिस पे और कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे और उनकी लेंथ के बेसिस पे भी हमने इनको डिवाइड किया हुआ है, जैसे कि national highways, state highways, major roads, district roads, rural roads. और उसके साथ साथ हमारे पास स्टेट हाईवेज़ हैं, नेशनल हाईवेज़ हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड्स हैं, रूरल रोड्स हैं, ये तो हैं ही। उसके साथ साथ कुछ बॉर्डर रोड्स भी हैं, ठीक है, जिनको डिफेंस पर्पस के लिए कंस्ट्रक्ट किया जाता है। इंटरनेशनल रोड्स भी हैं जिनमें, जिनको कंस्ट्रक्ट किया जाता है ताकि हम क्या कर सकें, नेबरिंग जो कंट्रीज़ हैं उन, उनसे कनेक्ट हो सकें आपस में। कल को लड़ाई होती है इंडिया और प्लस में चाइना की या फिर पाकिस्तान की, ठीक है, तो उसमें हमें क्या करना होगा, हमारे पास जितनी बढ़िया बॉर्डर रोड होगी, जितनी बढ़िया हमारे पास इंटरनेशनल रोड्स होंगी, उतनी बढ़िया तरीके से हम अपनी आर्मी को वहाँ पर मूव करा सकते हैं, ठीक है, और उतना ही हम फास्ट उनको पहुँचा सकते हैं ताकि वो एक तरीके से अपने इंडिया की तरफ से हमारा डिफेंस कर सकें इंडिया का, राइट। सो ये थे 6 कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट कि इंडिया का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा है और कितने परसेंट ये लोगों को एक तरीके से लोग यूज़ करते हैं, कौन-कौन से प्लान्स लाए गए थे और कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है। नेक्स्ट यहाँ पर चैप्टर है geographical perspective on selected issues and problems. इस चैप्टर में आपका एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन वाला टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, बट इसको आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, आपको पता होगा, आप लिख लोगे। ये पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। अर्बन वेस्ट डिस्पोजल जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया के अंदर, है ना। So environmentally pollution by solid waste has now become a cause of concern due to enormous quality, uh, quantity of waste generated in the country. तो एक प्रॉब्लम है क्योंकि कई सारा जो वेस्ट है उसको जनरेट किया जाता है। सॉलिड वेस्ट होता क्या है? So solid waste refers to various old and unused articles such as आपने कोई भी मेटल का पीस फेंक दिया या फिर ब्रोकन ग्लासवेयर, प्लास्टिक कंटेनर है, पॉलीथीन बैग्स, सीडीज़ हैं, तो ये सारे वेस्ट बन जाते हैं। इनमें से कुछ बायोडिग्रेडेबल होते हैं जो कि कंज्यूम हो जाते हैं, मतलब एक तरीके से वो बैक्टीरिया वगैरह जो भी आपकी सॉइल में देखने को मिलते हैं वो उसको कंज्यूम कर लेते हैं और वो लंबे समय तक नहीं टिक पाता। लेकिन नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जैसे कि प्लास्टिक, ये पड़े रहेंगे सालों साल, इनको एनिमल यूज़ कर लेंगे, एनिमल खा लेंगे और उससे क्या होगा, उनको प्रॉब्लम होगी। और कल को उसी एनिमल को एक पर्सन खा रहा है, उसके उसके पेट में भी बीमारी जाने वाली है, जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, है ना। तो India is facing a serious problem of urban waste disposal. About 90% of the solid waste is collected and disposed of in metropolitan cities, metropolitan cities like Mumbai, Kolkata, Chennai, Bengaluru. तो 90% सॉलिड वेस्ट हमें कहाँ देखने को मिलता है? बढ़िया बढ़िया सिटीज़ में, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में देखने को मिलता है, ठीक है। इसका इफेक्ट क्या होगा? तो देखो यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, आप लिख सकते हो मेरे साथ, डिजीज़ बढ़ेंगी, है ना। उसके साथ साथ कई सारे लोगों को प्रॉब्लम फेस होगी, हम्म, और यहाँ पर आप बोल सकते हो हेल्थ पे इसका बेकार असर पड़ेगा, एनवायरनमेंट पल्यूट होगा। इन सारे पॉइंट्स को आप मेंशन कर सकते हो। और स्वच्छ भारत अभियान इसको लॉन्च किया गया 2014 में, ठीक है, 2 अक्टूबर, ताकि हम क्या कर सकें, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। सो अर्बन वेस्ट डिस्पोजल एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सॉलिड वेस्ट होता क्या है इसके अंदर आप ये बता देना, और किस तरीके से ये कई सारी सिटीज़ में पाया जाता है, क्या इसके इफेक्ट हैं और इसको ख़त्म करने के लिए कौन सा प्लान हमने लॉन्च किया है, मिशन, और कब किया। उसके बाद क्वेश्चन आप देख सकते हो, why is urban waste disposal a serious problem in India, explain any three reasons. तो तीन रीज़न आप एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक है हमारा स्लम की प्रॉब्लम। तो आपको स्लम मोस्टली कहाँ पर देखने को मिलेंगे? अर्बन एरियाज में, है ना, स्लम। तो यहाँ पर इनकी प्रॉब्लम क्या क्या होती हैं, तो देखो यहाँ पर आपके ब्रोकन हाउस देखने को मिलेंगे, हाइजीनिक कंडीशन नहीं होती, वेंटिलेशन नहीं होता, बेसिक यहाँ पर पानी पीने के लिए नहीं है, लाइट भी नहीं है, टॉयलेट की फैसिलिटी नहीं है, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर एक तरीके से एक तरीके से ओवर क्राउडेड होते हैं, कोई प्रॉपर चीज़ ही नहीं है, है ना। और उसके साथ साथ प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम भी इनका नहीं है, ओपन डेफिकेशन करते हैं, खुले में शौच करते हैं, बाथरूम की फैसिलिटी नहीं है इनके पास, है ना। और उसके साथ साथ ये काम भी कुछ करते हैं तो इन्हें पेमेंट भी बहुत कम मिलती है, पॉवर्टी की सिचुएशन है जिसकी वजह से ये प्रॉपर एजुकेशन नहीं दे पाते अपने चिल्ड्रन को। और उसके साथ साथ ये पॉवर्टी ही है जिसकी वजह से ये कई सारे बेकार एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाते हैं, जैसे कि ड्रग्स को कंज्यूम करना, अल्कोहल को कंज्यूम करना, क्राइम करना, चोरी करना, है ना। और जिसकी वजह से बाद में ये सोसाइटी से कट जाते हैं, मतलब आइसोलेशन की प्रॉब्लम एक तरीके से इनके लिए बन जाती है, है ना। फिर ये छिपते डोल छिप छिपते हैं ना, फिर ये छिपते घूमते रहते हैं कि हमें छिपना है, हमने चोरी की है, और एक तरीके से सोसाइटी से कोई मतलब ही नहीं होता इनको। तो जो प्रॉब्लम है स्लम्स की, जिसमें इनके पास पूरा प्रॉपर तरीके से घर नहीं होता, फैसिलिटी नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, रोड ढंग की नहीं है, ठीक है, खाने को ढंग से खाना नहीं है, एजुकेशन भी नहीं है, तो उसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो ये जो the condition of slums can be improved by a proper planning, explain this statement by giving some useful measures. Five mark के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने आपको प्रॉब्लम बता दी, बट आप खुद ही सोचो कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। क्वेश्चन में पूछा गया है प्लानिंग के द्वारा, तो आप क्या प्लानिंग करोगे? एक तरीके से उनको पहली चीज़ उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करो, है ना। एम्प्लॉयमेंट आप प्रोवाइड करोगे तो उससे क्या होगा, इन्हें पैसे मिलेंगे, पैसे से क्या होगा, पॉवर्टी कम होगी। और जब पॉवर्टी कम होगी, एक तरीके से इनडायरेक्टली पॉवर्टी की प्रॉब्लम है ये, तो पॉवर्टी आप कैसे ख़त्म करोगे, आप वो पॉइंट इसमें मेंशन कर सकते हो। तो पॉवर्टी ख़त्म होगी तभी ये अच्छे तरीके से घर खरीद पाएंगे, इनके पास सारी फैसिलिटी होंगी, और गवर्नमेंट यहाँ पर इन्वॉल्व हो सकती है, गवर्नमेंट को इन्वॉल्व होना है, ठीक है, बेसिकली यहाँ पर। और कई सारी पॉलिसीज़ के थ्रू यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है स्लम की, इसको ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है। तो एग्जाम में आना आ, आएगा क्वेश्चन तो मिस मत करना। लास्ट यहाँ पर हमारा टॉपिक है इस वीडियो का, that is Jhabua case study, ठीक है। सो वाटर शेड मैनेजमेंट एक तरीके से एक मेथड है जिससे हम लैंड डिग्रेडेशन को क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। तो बेसिकली जो लैंड डिग्रेडेशन है, ठीक है, जो लैंड डिग्रेडेशन है उसमें क्या होता है, जो लैंड है वो ख़राब हो जाता है, उसका इरोजन हो जाता है, एक तरीके से सॉइल इरोजन हम कह सकते हैं इसको ना। तो यहाँ पर इसमें इरोजन की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है। तो सॉइल इरोजन यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो लैंड है वो एक तरीके से ख़राब हो जाता है, है ना। तो सॉइल इरोजन, तो जो सॉइल इरोजन है हम कह सकते हैं लैंड डिग्रेडेशन है। तो किस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, एक, एक हमारे पास एक मैकेनिज्म है, एक प्रोग्राम, एक तरीके से मेथड है जो कि है वाटर शेड मैनेजमेंट, है ना, एज अ मेथड जिससे हम जो लैंड डिग्रेडेशन है उसको कम कर सकते हैं। तो देखो लैंड डिग्रेडेशन को अगर हमें कम करना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, वाटर शेड मैनेजमेंट प्रोग्राम को अडॉप्ट कर सकते हैं, जिसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम जो वाटर है उसको सेव करेंगे, ठीक है, सॉइल इरोजन है उसको रोकेंगे, एग्रीकल्चर को यहाँ पर हम प्रमोट करेंगे, अफोरेस्टेशन यहाँ पर किया जाता है, वही किया गया झबुआ डिस्ट्रिक्ट इन एमपी। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर एक तरीके से प्रॉब्लम थी एमपी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर जो वाटर शेड मैनेजमेंट प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया गया, जिसके अंदर लोगों ने क्या किया, planted, each household planted and maintained one tree on the common property. They also planted fodder grass on the pasture land so that it would provide fodder for their cattle in future. तो यहाँ पर इसी को इम्प्लीमेंट किया गया झबुआ के अंदर, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है एमपी में। और वाटर शेड मैनेजमेंट प्रोग्राम था ये, जिसके अंदर इन्होंने क्या किया, जो प्रॉब्लम थी लैंड डिग्रेड हो रहा था उसको इम्प्रूव की, इम्प्रूव करा पेड़ लगाकर, वाटर को सेव कर कर, और सॉइल जो इरोजन है उसको रोक के, ठीक है। उसके बाद उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज कर लिया गया, right. So this was all about the Jhabua case study as a watershed management programme.
क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन ये आएगा कि examine the success of watershed management programme implemented in the Jhabua district of MP. तो जो झबुआ डिस्ट्रिक्ट है एमपी का, उसमें किस तरीके से इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया गया, ठीक है, और क्या हमें सक्सेस मिली। तो आप इसके बारे में पहले एक्सप्लेन करना झबुआ डिस्ट्रिक्ट के बारे में, और उसके बाद वाटरशेड मैनेजमेंट क्या होता है, कैसे हम लैंड डिग्रेडेशन को सॉल्व करें और कैसे झबुआ के अंदर हुआ ये सॉल्व। सो ये था इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के जो ये नोट्स है ना, ये मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, आपको नीचे लिंक मिलेगी, ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो तो आप ऐप डाउनलोड कर लो, कुछ नहीं होगा उसमें, और आप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मैं आपको वहाँ पर PDF प्रोवाइड कर दूंगा। आई होप आपने इस वीडियो को पूरा देखा होगा, ठीक है। इसको एक बार दोबारा देख लेना, जो आपने नोट्स बनाए हैं या फिर जो मैं आपको PDF दूंगा उसको भी पढ़ के जाना, ठीक है। सो आप ऑल द बेस्ट आपके एग्ज़ाम के लिए, अच्छे से अटैम्प्ट करना, डरना बिल्कुल भी मत। प्रॉपर तरीके से पहले एग्ज़ाम को, उसको क्वेश्चन पेपर को रीड करना और डिसाइड करना कि अगर और वाले क्वेश्चन में आप कौन सा अटैम्प्ट करने वाले हो, फिर प्रॉपर तरीके से उसको अटैम्प्ट करके अच्छे से आप कर लेना, ठीक है। Wish you all the best for your exam.